कि दोस्तों आज हम लोग एक रिमोट के बारे में बात करेंगे यह गौट्रिट कंपनी का कि जेसी एक्टीन एफेक का रिमोट है यह यहां पर हमारा इसमें अन आफ का फंक्शन दिया है ए मोर्स से चेंज कर सकते हैं अभी यह ऑट्टो मोॉट प markets चाहीं कि स्पीट तो कि ना कि स्पीड नयच्ट कर सकते हैं कि गार्वी कि दूंस नीक हुआ नफीश करेगा कि नहीं करते हैं घंड कि इस पीठ यह कि इसके बाद मोट से हम लोग कूल मोट पर आ जाएंगे कूल मोट पर फैन की안傷 कर सकते हैं चैनल कि इसमीरि के पॉइंट है हर्ण राइक है फैस ब्रूत समें टिंड्लोड पैंड़ियम तो फैन की भी ऐसे आज ड्राइ मोड लगा सकते हैं ड्राइ मोड इस्पेशली रेनी सीजन के लिए है जब भी हमेरिटी 80-85% से ज़्यादा होती है ड्राइ मोड में हम टंप्रिचर का चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं लेकिन फैन की स्पीड हमारी चेंज नहीं होगी किसी तरह से यहां पर एक है स्लीप मोड दिया हुआ है कूल पर कर लेते हैं कि टंप्रेचर हमने बाहर से आये बहुत हमको गर्मी लग रही थी तो हमने 23 टंप्रिचर रखा लेकिन रात में जब हम आराम कर रहे होते हैं तो एक वक्त ऐसा आता है जब हमको ठंड़क लगने लगेगी 23 में तो अगर हमने स्लीप मोड को सेलेक किया है स्लीप का इंडिकेशन आ जाएगा उपर राइप साइस को आफ दिखेंगे और एक घंटे के बाद ये टंप्रिचर 24 हो जाएगा फिर एक घंटे के बाद ये 25 हो जाएगा और दो घंटे टंपरिचर आप्टमेटिकली दो घंटे में टंपरिचर दो डिगरी बढ़के और ये निक्स 7 और 8 आवर्स तक बढ़ेवे टंपरिचर पर चलता रहेगा और फिर नर्मल अपने 23 पर आ जाएगा अल्मोस्ट 8 आवर्स के बाद तो ये हमारा स्लीप मोड है इसी तरह से टाइमर को हम यहां से आफ कंडिशन में आउन टाइमर लगा सकते हैं और आउन कंडिशन में आफ टाइमर लगा सकते हैं अभी तो यह आउन है हम यहां से टाइमर को टच करेंगे आदे घंटे का एक घंटे का देड़ घंटे का यह टाइमर हम इसमें फिक्स कर सकते हैं 23 आवर्स तक 24 आवर्स तक की टाइमर हम यूज कर सकते हैं जैसे जैसे टाइम गजरता जाएगा यह मैनस होता जाएगा और जो हमने टाइम सेट किया है इसके बाद हमारा एर कंडिशनर आफ हो जाएगा इसी तरह से आफ कंडिशन में हम आउन टाइमर का यूज कर सकते हैं आफ कंडिशन में हम आउन टाइमर का यूज कर सकते हैं यहां से रिसेट कर सकते हैं पूरा रिमोट रिसेट हो जाएगा और रिमोट को हम लॉक भी कर सकते हैं यहां पर किसी पेंग की मदद से इसको लॉक कर सकते हैं और अनलॉक कर सकते हैं तीन और फंक्शन यहां पर दिये हैं एक एयर का डारेक्शन है यह बेसिकली लुवर्स का डारेक्शन है यह लुवर्स का डारेक्शन है हम इसकी मदद से लुवर्स को अप एंड डाउन कर सकते हैं चला सकते हैं रोग सकते हैं LED डिस्प्ले हम जो हमारे एर कंडिशनर पर होती है इसकी मतंथ कर सकते हैं और LED को आपिज लास्त में यह तर्बो फंग्शन दिया है यह तर्बो फंग्new फैन मोटर की स्पीड को हाई स्पीड से थोड़ा ज़्यादा बढ़ा देता है तो हम यहां पर टर्बो फॉंक्शन को भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि पूल मोट पर किया हुआ है हमने तर्बो फॉंक्शन यहां पर कि सेलेक्ट हो जाएगा फैन को पहले हम लोग मीडियम पर कर लें और अपके टर्बो फॉंक्शन सेलेक्ट हो गया है अल्मॉस्ट थर्टी मिनिट्स तक यह हाई से भी ज़्यादा स्पीड पर फॉंक्शन करेगा कि दोस्तों इस तरह से हम लोग अपने रिमॉट को आसानी से यूज़ कर सकते हैं प्रॉंक्यों कर देखते हैं